बिहार के लंबे समय तक डिप्टी सीएम रहे sushil kumar modi ने अचानक ऐलान कर दिया है कि वो लोकसभा चुनाव में सक्रिय नहीं रहेंगे। बड़ी वजह सामने आई है। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। sushil kumar modi जो बिहार में लंबे वक्त तक डिप्टी सीएम रहे, nitish kumar के खासम खास रहे, नंबर दो रहे, nitish kumar को सबसे ज्यादा उन पर भरोसा रहा, लेकिन sushil kumar modi सियासत से अचानक गायब हो गए। पिछले दिनों ही उन्होंने राज्यसभा से रिटायरमेंट ली, राज्यसभा में उनकी पारी खत्म हो गई, तो माना यह जा रहा था कि उन्हें फिर से राज्यसभा भेजा जाएगा, लेकिन ऐसा हो न सका। नए कैंडिडेट सामने आए। उसके बाद वक्त आया लोकसभा चुनाव का, तो लगा कि शायद संभवतः sushil kumar modi को लोकसभा चुनाव में उतारा जाएगा, लेकिन ये भी नहीं हुआ। तो ऐसी स्थिति में कई तरह के सवाल उठने लगे कि आखिर sushil kumar modi सियासत में अचानक से गायब क्यों हो गए, सियासत से अचानक दूर क्यों हो गए। वजह सामने आ गई है और sushil kumar modi ने खुद वो वजह साझा की है। और sushil kumar modi ने जो ट्वीट किया है, जो सोशल मीडिया अकाउंट पर उन्होंने लिखा है, उसमें उन्होंने जो बातें कही हैं वो चौंकाने वाली हैं और दुखी करने वाली है, क्योंकि बिहार की सियासत में एक कद्दावर नेता हैं sushil kumar modi, लेकिन वो सियासी तौर पर अब एक्टिव नहीं रहेंगे, उन्होंने ऐसा कहा है। और उन्होंने जो बातें लिखी हैं, पिछले छः माह से कैंसर से संघर्ष कर रहा हूं, sushil kumar modi ने अपने अकाउंट पर लिखा है, सोशल मीडिया अकाउंट पर, पिछले छः माह से कैंसर से संघर्ष कर रहा हूं, अब लगा कि लोगों को बताने का समय आ गया है, लोकसभा चुनाव में कुछ नहीं कर पाऊंगा। ये जो लाइन लिखा है उन्होंने कि लोकसभा चुनाव में कुछ नहीं कर पाऊंगा, कैंसर से पीड़ित हैं वो छः महीने से, और उन्होंने कहा कि अब बताने का समय आ गया है और लोकसभा चुनाव में अब मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। आगे लिखते हैं, पीएम को सब कुछ बता दिया है, यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उन्होंने सब कुछ बता दिया है। और आगे लिख रहे हैं, देश, बिहार और पार्टी का सदा आभार और सदैव समर्पित। तो sushil modi ने लिखा है, देश, बिहार और पार्टी का सदा आभार और सदैव समर्पित। जिस अंदाज में sushil kumar modi ने अगर ये जो ट्वीट किया है, जो सोशल मीडिया पर उन्होंने अपनी भावनाएं शेयर की हैं, लग रहा है कहीं ना कहीं उनकी सियासी पारी पर अब विराम लग चुका है, जिस तरह से उन्होंने बातें लिखी हैं और देश, बिहार और पार्टी का सदा आभार जता रहे हैं और सदैव समर्पित रहने की बात कह रहे हैं। तो sushil kumar modi के बारे में ये बड़ी बात सामने आई है। अब चलते हैं थोड़ा सा sushil modi के सियासी सफ़र को जानते हैं, क्योंकि sushil modi जिनके बगैर अगर कहा जाए बिहार में बीजेपी की कल्पना नहीं की जा सकती है। बीजेपी का एक कद्दावर नेता sushil modi जो चारों सदनों का सदस्य रहा। sushil modi ने भाजपा ने 2020 में उन्हें बिहार की अगर कहा जाए राजनीतिक पारी से निकालकर केंद्रीय राजनीति का हिस्सा बनाया था 2020 में। उसके पहले की जो कहानी है हम आपको बताएं कि लंबे समय तक डिप्टी सीएम रहे और राज्यसभा के सांसद रहे, लोकसभा में भी पहुंचे, यानी चारों सदनों के सदस्य रहे और विधान परिषद के भी सदस्य रहे। तो चारों सदनों में उन्होंने अपनी सदस्यता जो है उनकी रही। और अब जो है हम आपको बताएं कि भाजपा ने 2020 में उन्हें बिहार की लंबी राजनीतिक पारी जो थी उससे अलग करते हुए केंद्र की राजनीति का हिस्सा बनाया था, राज्यसभा में भेजा गया था। राज्यसभा की जिस सीट से उन्हें राज्यसभा भेजा गया वो लोजपा नेता रामविलास पासवान के निधन से रिक्त हुई थी और उसी सीट से उन्हें राज्यसभा भेजा भेजा गया था और बचे कार्यकाल को sushil modi ने पूरा कर लिया। उसके बाद ये बड़ा खुलासा किया है और लोकसभा चुनाव का वक्त है, चुनाव का वक्त है और चुनाव के वक्त के ऐन मौके पर ही sushil modi ने यह बड़ा खुलासा किया है कि वो पिछले छः महीने से कैंसर की बीमारी से जूझ रहे हैं और अब जो है लोकसभा चुनाव में वो एक्टिव नहीं रह पाएंगे। और उन्होंने कहा कि यही सही वक्त है बताने का, खुलासा करने का। ये सामने वो नहीं लेकर आए थे, लेकिन अब उन्होंने ये खुलासा किया है। और उन्होंने बताएं कि बिहार की सियासत से अचानक 2020 में अलग कर दिया गया था और राज्यसभा भेजा गया था। राज्यसभा की पारी भी उनकी पूरी हो गई है और उसके बाद ये बड़ा खुलासा सामने आ गया है। हम आपको बताएं कि nitish kumar से जो हम चर्चा कर रहे थे, जो बता रहे थे कि nitish kumar से उनकी काफ़ी अंतरंगता मानी जाती रही है, जिसकी वजह से वो लंबे समय तक सत्ता में रहने के बावजूद भाजपा में अपनी ज़मीन मजबूत करने नहीं कर पाए। अगर कहा जाए कि कहीं ना कहीं भाजपा के अंदर sushil modi को लेकर ये बातें रही कि वो nitish kumar के खासम खास हैं, वैसी स्थिति में भाजपा का भरोसा वो नहीं जीत पाए अगर कहें तो। हम आपको बताएं कि उनकी सियासत की जो शुरुआत हुई है 1977 के जेपी मूवमेंट की उपज हैं sushil kumar modi का राष्ट्रीय संघ सेवक संघ से छात्र जीवन से जुड़ाव रहा। भाजपा के टिकट पर वो बिहार विधानसभा, विधान परिषद, लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य बनते रहे। तकरीबन 33 साल तक उनका संसदीय जो सक्रिय जीवन रहा है। लेकिन अब जिस तरह से उन्होंने ट्वीट किया है और कहा है कि अब मैं लोकसभा के चुनाव में सक्रिय नहीं रह पाऊंगा, पिछले छः महीने से कैंसर से जूझ रहा हूं। बिहार की सियासत का एक बड़ा नाम sushil kumar modi जो अब बीमारी से जूझ रहा है और उन्होंने अब जो कहा जाए सक्रिय राजनीति से अगर कहें तो संन्यास ले लिया है उन्होंने और कह दिया है कि अब वो सक्रिय नहीं रह पाएंगे लोकसभा चुनाव में। और उसके बाद फिर क्या होता है, किस तरह से उनके इलाज कराते हैं, लंबा इलाज होता है कैंसर का, तो ऐसी स्थिति में शायद सियासी सक्रियता उनकी अब जो है काफ़ी कम पड़ जाएगी। और सबसे बड़ी बात आपको बताएं कि sushil modi वो चेहरा हैं जो बिहार में Lalu विरोध का सबसे बड़ा चेहरा अगर कहें बीजेपी के अंदर तो वो रहे हैं। Lalu के विरोध में लगातार जो है वो बड़े बड़े खुलासे करते रहे हैं और इसलिए वो चर्चा का विषय हमेशा बने रहे हैं। हम आपको बताएं कि Lalu के भ्रष्टाचार को उजागर करने में sushil kumar modi के योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता है। बिहार में वे लगातार Lalu और उनके परिवार के भ्रष्टाचार को उजागर करते रहे हैं। सिर्फ छींटाकशी के तौर पर ही नहीं बल्कि गंभीर और पुख्ता तथ्यों के, के साथ वो बयान अपने लेकर आते रहे हैं। तो Lalu यादव के, Lalu यादव और उनके परिवार के खिलाफ छींटाकशी ही नहीं किया इन्होंने कि यानी केवल बयानबाजी तक ही सीमित नहीं रहे बल्कि पुख्ता सबूत के साथ आए। और एक वक्त तो सरकार भी हिल गई थी, जब सरकार थी बिहार में महागठबंधन की और सरकार गिर गई थी और एनडीए की सरकार बन गई थी sushil modi के इन बयानों की वजह से। हम आपको बताएं कि sushil modi के कारण ही पटना में बन रहे Lalu परिवार के शॉपिंग मॉल का जो भेद वो खुला था। Lalu परिवार तो उनको अपना घोर दुश्मन मानता है अगर कहें तो, जबकि आपातकाल के दौरान sushil modi भी Lalu के साथ जेल में रहे थे। सियासत में दोनों साथ साथ अगर कहा जाए छात्र नेता के तौर पर रहे और Lalu यादव बार बार कहते भी हैं कि वो मेरा सचिव था। हालांकि जो ये थे, जब Lalu यादव पटना यूनिवर्सिटी के छात्र नेता के अध्यक्ष, संघ के अध्यक्ष थे तो sushil modi उस वक्त महासचिव हुआ करते थे। तो ऐसी स्थिति में सियासत जो है दोनों ने साथ की है, लेकिन Lalu हमेशा sushil modi के निशाने पर रहे और Lalu परिवार का अगर सबसे बड़ा विरोधी अगर कहा जाए बिहार में तो sushil modi ही रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में sushil modi के लिए अब तो सियासत में जिस तरह से अचानक से उनकी शून्यता कहा जाए कि आ गई थी, सियासत से अचानक से वो अलग हो गए थे, अब इसकी वजह भी सामने आ गई है। वजह बड़ी है, sushil kumar modi पिछले छः महीने से कैंसर से जूझ रहे हैं, इलाज करवा रहे हैं और वैसी स्थिति में उन्होंने अब कहा है कि लोकसभा चुनाव में उनकी सक्रियता नहीं रहेगी और ये वक्त ही अब आ गया है जो खुलासा करने का वक्त है। और उन्होंने साथ ही ये भी कहा है कि पीएम मोदी को, की, को इसकी जानकारी उन्होंने पहले दे दी थी, लेकिन अब जो है जिस तरह से उन्होंने जो भावुक शब्दों का इस्तेमाल किया है, लगता है कि एक अगर सक्रिय सियासत से उन्होंने अब संन्यास ले लिया है। तो sushil modi जो बिहार में Lalu विरोध के तौर पर जाने जाते रहेंगे, बड़े नेता के तौर पर, nitish kumar के सबसे करीबी नेता के तौर पर सक्रिय सियासत में अब नहीं दिखेंगे तो उनकी कमी खलेगी, क्योंकि जिस तरह से सक्रियता उनकी रहती थी और जिस तरह से वो ताबड़तोड़ Lalu परिवार के खिलाफ सबूत और सबूतों के साथ जो आते थे और Lalu परिवार को अगर कहा जाए कि हिला के रख देते थे, वैसी स्थिति में अब जो है उतने बड़े बड़े खुलासे देखने को नहीं मिलेंगे। sushil kumar modi ने फिलहाल सक्रिय राजनीति से संन्यास ले लिया है और साफ कह दिया है कि अब इस लोकसभा चुनाव में वो सक्रिय नहीं रह पाएंगे। तो वजह भी सामने आ गई कि आखिर क्यों अचानक से बिहार की सियासत से पहले वो बाहर हुए, फिर केंद्र की सियासत में गए और केंद्र की सियासत में जाने के बाद जब राज्यसभा में उनका कार्यकाल खत्म हुआ तो उसके बाद अचानक से वो अगर कहा जाए सियासत से आउट हो गए। तो अब आउट होने की वजह आ गई है कि sushil kumar modi पिछले छः महीने से कैंसर की गंभीर बीमारी से पीड़ित हैं, इलाज करवा रहे हैं और वैसी स्थिति में उन्होंने अब कह दिया है कि वो लोकसभा के चुनाव में सक्रिय नहीं रह पाएंगे। अब यानी कि अगर कहा जाए सक्रिय सियासत जो है उनकी अब लगभग समाप्त हो चुकी है। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।